हाय फ्रेंड्स, नमस्कार मित्रांनो, welcome back to our channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग फिर से एनालिसिस करने वाले, प्रेडिक्शन करने वाले निफ्टी और बैंक निफ्टी का, किस तरह से आगे मार्केट में मूवमेंट हो सकती है, हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, कल का क्या प्लान रहना चाहिए। फ्रेंड्स, आज जैसे मार्केट ओपन हुआ होगा तो होपफुली कि आप सरप्राइज नहीं होंगे, हुए होंगे, क्योंकि 200 250 पॉइंट्स के आसपास मार्केट गैप ओपन हुआ और समवॉट अगर आपने कल का एनालिसिस का वीडियो देखा होगा प्रेडिक्शन का, तो I was clearly saying कि मार्केट में गैप अप ओपनिंग हो सकती है। You can see मेरा टाइटल भी यही था कि मार्केट सुपर बुलिश होगा, राइट। अब रही बात कि किस तरीके से ट्रेड करना था, क्या करना था, वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। बट कल देखते हैं कल क्या हो सकता है। हाँ, थोड़ा सा मैं हम लोगों ने जो डिस्कस किया था 435 के आसपास अगर मार्केट आता तो बहुत बहुत अच्छी एंट्री मिलती। अनफॉर्चुनेटली मार्केट काफ़ी ऊपर ओपन हुआ, बट बैंक निफ्टी में एक अच्छी एंट्री हम लोगों को मिली। वो सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन करूंगा किस तरीके से टारगेट रह सकते थे, कहाँ पे एंट्री चाहिए थी। बट हम लोग देख लेते हैं कल के लिए कहाँ पे प्रेडिक्शन होगा, किस तरीके से होगा। अब सबसे पहले देखते हैं, पहले चार्ट को देख लेते हैं। Now at this level this is the one day chart of the bank Nifty. अब ये फ्रेंड्स मैंने आपको, अगर आप कंटिन्यू हमारा एनालिसिस देख रहे होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि on this day I said कि अगर मार्केट इस लेवल को ब्रेकआउट कर देता है तो फिर हमें ऊपर के टारगेट्स ओपन हो जाएंगे। आज देखो बैंक निफ्टी ने यही से टॉप से कहीं ना कहीं 36,180 से यहाँ पे रेजिस्टेंस लेते हुए आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। ये जो लेवल है ना, यहाँ से देखो मार्केट में रेजिस्टेंस आया और यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग कहीं ना कहीं हुई। अभी आगे अगर हम लोग देखें तो डेली टाइम फ्रेम पे कहीं ना कहीं हम लोगों को एक शूटिंग स्टार की कैंडल दिख रही है। ऑलमोस्ट शूटिंग स्टार नहीं है, बॉडी काफ़ी बड़ी है, बट एक ऑब्वियसली रिवर्स हुई हुई कैंडल दिख रही है जो बेरिश है। तो बहुत लोग अब यहाँ पे और एक चीज़ है कि जहाँ पे हम लोगों को बैंक निफ्टी में एक छोटा सा यहाँ पे स्पेस दिखेगा कि सौ पॉइंट के आसपास, तो शायद ये फील करना चाहिए, इसलिए सबको लगेगा कि मार्केट निगेटिव हो सकता है। तो देखो अभी यहाँ पे अगर क्लोजिंग बेसिस की बात करें बैंक निफ्टी में, तो हम लोगों को यहाँ पे इवन आप निफ्टी को भी देखोगे, निफ्टी का भी चार्ट देख लेते हैं, फिर मैं आपको बता दूँ कि मेरा व्यू क्या है। पहले मैं आपको रीज़न बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। देखो ये निफ्टी डेली का चार्ट है हमारा। सो अकॉर्डिंग टू that हमारा जो टारगेट था ऑलमोस्ट डन हो चुका है। हाँ, अभी भी वो 600 को टच नहीं किया है तो करेगा, ठीक है, टच नहीं किया है तो कर लेगा जल्दी। उसके बाद में अगर हम लोग देखेंगे कि इस चार्ट के ऊपर, जैसे मैंने आप लोगों को शो किया था कि इस लेवल के ऊपर 16,300 के ऊपर हम लोग बुलिश होंगे। आप देख सकते हो ये लेवल तो कभी आई ही नहीं 400 की, जो एक्सपेक्टेशन थी कि 400 पे ओपन है, लेकिन वो सीधा यहाँ पे ओपन हुआ, यहाँ से रेजिस्टेंस होकर एक बेरिश कैंडल का फॉर्मेशन दिख रहा है। अभी अगर 15 मिनट्स के ऊपर आते हैं तो this was our chart. 15 minute के ऊपर हम लोगों को यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ और ऊपर पे जाके रेजिस्टेंस लेके मार्केट नीचे पे आके, अब यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं मैक्सिमम लोगों ने इस फॉल में एंट्री की होगी या फिर इस एंड कैंडल में कहीं ना कहीं बेरिश कैंडल में लोग पुट बाय करके चले होंगे। आपको क्या लगता है कल का व्यू क्या हो सकता है मार्केट में?
तो आप किसी को भी पूछ लो, सबको यही लगेगा कि मार्केट है ना अब नीचे आ सकता है, क्योंकि यहाँ पे भी गैप पड़ी हुई है, ठीक है, 200 पॉइंट की गैप है। अब देखो गैप फिल तो हमेशा इंडेक्स में होती है, लेकिन वो कल होगी या नहीं होगी वो सबसे बड़ा क्वेश्चन है, या फिर वो तीन महीने बाद हो सकती है, वो ऐसा भी हो सकता है, या अभी ऊपर चला जाए 800 को टच करे या 700 टू 800, फिर उसके बाद में वो गैप फिलिंग के लिए नीचे आए। This type of things also can happen. तो अभी के लिए कहाँ पे मार्केट जा सकता है और क्या हो सकता है, तो सबसे पहले देखो अभी यहाँ पे सबको लगेगा कि बहुत लोगों ने पुट बाय किए होंगे और मार्केट गैप डाउन ओपन होना चाहिए, राइट, क्योंकि यहाँ पे देखो मार्केट सस्टेन थोड़ा सा करने की कोशिश की और फिर नीचे की तरफ आके यहाँ पे अब ये इस साइड में जा सकता है। बट मेरा जो समवॉट पहला प्रेफरेंस रहेगा मार्केट का, कि मेरी एक्सपेक्टेशन जो पहली होगी वो ये रहेगी कि मार्केट गैप अप ओपन हो जाए, ठीक है। अभी थोड़ा सा मार्केट अगर 16,577 के ऊपर ओपन होना चाहिए, इवन I can say 16,600 के आसपास ओपन होगा डायरेक्टली तो भी चलेगा, या फिर अगर फ्लैट ओपन होता है इस जगह पे तो भी मार्केट थोड़ा सा टाइम पास करके देखो Expiry है, प्रीमियम डिके होते हुए मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है। अब यहाँ पे निगेटिव सिनारियो अगर होता है, अनफॉर्चुनेटली अगर मुझे मान के चलो कि व्यू जो हमारा रॉन्ग हो गया और मार्केट नीचे की तरफ आ गया, तो भी मार्केट कहीं ना कहीं से सपोर्ट लेगा। अब कौन सी इंपॉर्टेंट लेवल रहेगी जहाँ से सपोर्ट लेगा कि हम लोगों को बाय करके चलना है, तो वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ आगे। वीडियो में जुड़े रहिए। अगर आप हमारा वीडियो हमेशा देखते होंगे एनालिसिस का तो आपको पता होगा कितना पावरफुल हमारी चीज़ होती है। तो पहली बात तो अगर मार्केट गैप अप ओपन हुआ ना तो कोई मतलब ताजुब की बात नहीं रहेगी। हम लोग थोड़ा ऑप्शन डेटा में भी चलते हैं। Now you can see ये ओ आई चेंज है, ठीक है। तो आज के डेट में कहीं ना कहीं 16,500 में हेवी राइटिंग की गई, आप लोगों ने देखा होगा। आपका जो क्लोजिंग है आप लोगों ने यहाँ पे देखा ही है निफ्टी के चार्ट के ऊपर कि ऑलमोस्ट 16,490 के आसपास क्लोजिंग है, 500 ही पकड़ लेते हैं। अब देखो ऑप्शन चेन में कुछ चीज़ें हम लोग देखेंगे कि अभी एट द मनी जो है वो 16,500 है। अब मुझे बताओ 16,500 का जो पुट है इस साइड का, यहाँ पे आपको पुट दिखाई देंगे ये, तो ये जो पुट है यहाँ पे ओ आई चेंज को अगर देखोगे आज इंट्राडे में ऑलमोस्ट 63,24,550, राइट, और वॉल्यूम भी तगड़ा है 21 करोड़ 83 लैक्स। लेकिन 16,500 ऑब्वियसली कॉल साइड में कोई रहेंगे नहीं, लेकिन कॉल साइड में कहाँ रेजिस्टेंस है 16,600, तो और वो कितना है ऑलमोस्ट जो ओ आई चेंज है वो माइनस टू पॉइंट नाइन लाख। तो कहीं ना कहीं 16,600 से लोगों ने अपनी पोजीशन निकाली हुई है। ऑब्वियसली जब मार्केट ऊपर गया था 600 तो टच नहीं हुआ कभी, लेकिन जब वो गया था तब वहाँ पे शायद लोगों ने बुक कर लिए, राइट। अब यहाँ 16,600 पे लोग तो निकल गए। दूसरी चीज़ 16,500 के जो पुट सेलर्स है, ये पुट है ना, तो ये पुट सेलर्स अभी तक निकले नहीं है, तो कहीं ना कहीं मार्केट में 16,500 में एक तगड़ा सपोर्ट है। अच्छा, नीचे आते हैं तो हम लोग को यहाँ पे दिखेगा कि 16,500 पे 48 लैक्स का ओपन इंटरेस्ट है, ओ आई चेंज। और इवन आप ये भी नंबर देखोगे ना पूरे ओपन इंटरेस्ट के, यहाँ पे देखते हैं ये सारी चीज़ें, अगर इन सारी चीज़ों को टैली करोगे तो काफ़ी अच्छा तगड़ा ओपन इंटरेस्ट आपको पुट साइड में ओ आई चेंज आज के डेट में और कंप्लीट ओ आई में भी दिखाई देगा। बट कंपैरेटिवली आप देखोगे तो सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ है ना ओ आई चेंज का, सॉरी ओ आई चेंज जो सबसे ज़्यादा बना हुआ है वो है 16,800 में। तो कहीं ना कहीं अभी जो ओ आई है, अगर मार्केट डायरेक्टली यहाँ ओपन होता है तो ये जो लोग कॉल सेल करके गए होंगे ये ट्रैप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है और पुट सेलर्स को प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा है। तो कहीं ना कहीं हम लोग डेटा को देखते हैं तो ये चीज़ें मुझे लग रही है कि मार्केट में 16,500 तगड़ा सपोर्ट है, तो ये टूटने के चांसेस थोड़े कम है। अगर मार्केट थोड़ा नीचे भी आता है तो फिर से बाउंस बैक होगा, पुट में और सेलिंग होगी और मार्केट ऊपर जाने की कोशिश हो सकती है। ये मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस है। देखते हैं अगर गैप डाउन ओपन होता है तो किस तरीके से, जैसे मैं आपको हमेशा बोलता हूँ पिन पॉइंट पे चीज़ नहीं लेना है, this is my expectation only कि जैसे जो जनरली हम लोग करते हैं ना रिटेलर उसका उल्टा मार्केट करता है और उसके जो कुछ साइंस है वो हम लोगों को ऑप्शन चेन में दिखाई दे रहा है। That is the only thing. Now think about कि कल किस तरीके से ट्रेड करना है। मैं आपको एनालिसिस बताऊंगा आज का कि किस तरीके से ट्रेड करना चाहिए था। पहले देख लेते हैं निफ्टी के चार्ट को। तो आपको शायद याद होगा कि मैंने आपको एक सिंपल चीज़ बताई थी कि अगर निफ्टी 16,534, अ, 435 के ऊपर निकलता है तो हम लॉन्ग चले जाएंगे, लेकिन ओपनिंग हो गई मार्केट में यहाँ पे, और कहीं ना कहीं जैसे यहाँ पे हमारा एक रेजिस्टेंस था 16,577। अब ये कहाँ से रेजिस्टेंस आया, तो जिन्होंने प्रोग्राम लिया हुआ है उन लोगों को बहुत अच्छे से पता है कि हमारे लेवल के ऊपर रेजिस्टेंस कहाँ होते हैं, उसको थोड़ा सा टैली करके देखना, they will get the level of 577, 578। At the same time कहीं ना कहीं सप्लाई और डिमांड से भी रेजिस्टेंस देखोगे तो 585, 590 के आसपास रेजिस्टेंस आएगा, और 16,600 तो एक राउंड नंबर का रेजिस्टेंस था ही, जो मैं काफ़ी एक वीक से बात कर रहा हूँ। तो मार्केट में यहाँ पे ओपन होने के बाद थोड़ा सा सेलिंग आया, धीरे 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 ऊपर जाने की कोशिश की और फिर यहाँ से रेजिस्टेंस लेते हुए मार्केट ने कंटिन्यू नीचे की तरफ मूवमेंट की। अब ये जो लेवल है नेचर, अ, सेंटर वाली, ये मैंने आप लोगों को कल बताई थी कि अगर इसके ऊपर चला जाता है 435 तो 485 टू 95 के आसपास आप लोगों को टारगेट मिलेंगे। आप जाके वीडियो को कंफर्म देखना, मैंने आपको कहा था 50 पॉइंट्स अप डायरेक्टली आपको मिल जाएंगे, लेकिन ये ऊपर से सेल होके नीचे की तरफ मार्केट आया। तो अभी भी ये जो कैंडल है जो हम लोग देख रहे हैं, अ, इंट्राडे बेसिस पे या फिर डेली पे अगर हम लोग चेक कर रहे हैं, तो एज पर my thought ये जो कैंडल है ये अभी भी मुझे लग रहा है कि एक पॉज कैंडल है जो कंटिन्यू मार्केट रैली करते हुए है। यहाँ से हल्का सा प्रॉफिट बुकिंग हुआ, मार्केट हमेशा हल्का होता है। अब यहाँ से फिर से ये रैली करने के लिए रेडी है। Now there are the two scenarios.
कि ये पहले नीचे आए, यहाँ पे साइडवेज ओपन होगा तो हल्का सा निगेटिव होकर फिर ऊपर की तरफ जा सकता है, या दूसरी चीज़ मार्केट सीधा गैप अप ओपन हो जाए और फिर आगे की तरफ रैली कर दे। तो हम लोग अकॉर्डिंग टू द लेवल किस तरीके से मार्केट में कहाँ सपोर्ट बन सकता है, कहाँ लॉन्ग जाने वाले, वो चीज़ों के बारे में मैं क्लियर कट आपको बताता हूँ, तो उसके लिए थोड़ा सा देख लेते हैं। एट द सेम टाइम एक हमने हमें बहुत एक अच्छा ट्रेड मिला, मैं आपको बता दूँ कि इस जगह पे हम लोगों ने एक ट्रेड लिया। अगर इसको हम लोग ड्रॉ करते हैं तो मैं आपको बता दूँ, ये जो पॉइंट था ना, ये हाई, यहाँ पे हम लोगों ने एक ट्रेड लिया। पाँच मिनट के हैंडल पे देखोगे तो आपको एक क्लियरली एक अच्छा ट्रेड मिल जाएगा उस जगह पे। जस्ट आप देखो, जब इस हाई के ऊपर हमने मार्किंग की तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे एक शूटिंग स्टार मिली और यहाँ पे मैंने आप लोगों को बता दिया था कि यहाँ पे हम लोग ट्रेड ले सकते हैं, छोटा सा रिस्क है। तो मैंने कहीं तो भी मॉर्निंग पे ही टेन फोर्टी वन को बोल दिया था कि मार्केट सस्टेन करेगी या नहीं करेगी। So basically I was having a doubt. So कहीं ना कहीं यहाँ गैप अप अच्छा हो गया था। तो आपको मैंने यहाँ पे सिक्सटीन थाउजेंड फाइव फिफ्टी का पुट दिया था जो सिक्सटी टू पे है, तो 62 पे आप बाय कर सकते हो। Actually this was not a tip और recommendation, but I just want to show you किस तरीके से ट्रेड किया जाता है अगर बाइंग भी कर रहे हो आप तो। तो इसका एसएल जो तो 59 टू 60 के बीच में रखने का, देखो 62 का ये था, 60 का एसएल है, दो पॉइंट का एसएल शायद किसी ने ऑप्शन में रखा होगा, ठीक है, वो भी बाइंग में, वो भी वेनसडे के दिन। आप देखो मैंने ये भी कहा था इसकी प्रोबेबिलिटी ट्वेंटी परसेंट है, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट लोग ही प्रॉफिट करते हैं मार्केट में। एंड सी सिक्सटी सिक्स मेरे पास भी कुछ बाइंग था, आप देख सकते हो, मैंने भी किया था सिक्सटी सिक्स, पहले मैंने लिया था फिर वहाँ पे दिया था। उसके बाद में आप देखो इसका हाई कितना लगा, आप चाहोगे तो देख सकते हो sixty eight, seventy point five, seventy one, seventy two, तो ऑलमोस्ट इसका जो हाई लगा सेवेंटी फोर के आसपास लगा। तो आपका रिस्क रिवार्ड कितना हो गया आप खुद देख लो। रिस्क वॉज टू पॉइंट और रिवार्ड हमें मिल रहा था ट्वेल्व पॉइंट। तो ये काइंड ऑफ ट्रेड होते हैं, अगर आप इसको देखोगे तो there was a chart also कि हम लोगों ने यहाँ पे एंट्री की, ये स्टॉप लॉस लगाया और इतना बड़ा हमें टारगेट मिल चुका था, ठीक है। तो ये बाद में तो ये फाइनली यहाँ तक भी गया एटी टू, एटी फोर तक, लेकिन वो काफ़ी नीचे आने के बाद गया। तो हम लोगों ने, मैंने वो एंट्री पर्सनली नहीं की, मैं आपको क्लियर बता दूं कि फिर यहाँ टच होने के बाद फिर नीचे आया, यहाँ से फिर से एंट्री मिली, फिर वो एटी तक भी गया, बट एडिटर मतलब वो एंट्री मैंने नहीं किया, मैं आपको सीधा सीधा बता दूँ, क्योंकि एक एंट्री अच्छी मिली थी, वो वही एंट्री मैंने यहाँ पे इस जगह पे की थी कि यहाँ पे ये लेवल ब्रेकआउट हुई जहाँ पे मैंने आपको एंट्री करने के लिए कहा था, यहाँ पे हैमर बनी, यहाँ पे एंट्री बनी और ये हमारा टारगेट डन हो गया। अब ये जो टारगेट है, जिन्होंने भी कोर्स लिया हुआ है, प्रोग्राम को एनरोल किया हुआ है, उन सबको पता है कि थर्टी सिक्स थाउजेंड वन एट्टी उनके पास भी लेवल थी, तो यहाँ पे उन लोगों को प्रॉफिट बुक करना था। रही बात अगर सेलिंग करना चाहते हो तो ये पहला पॉइंट जहाँ से मार्केट ने ऑब्वियसली रेजिस्टेंस लिया है, ये दूसरा पॉइंट जहाँ से रेजिस्टेंस लिया, ट्रेंड लाइन है, ये हमारे जोन के ऊपर है, फिर थर्ड लाइन रेजिस्टेंस लिया है। अगर आप छोटे से एसएल के साथ यहाँ पे एंट्री करते हो तो आप फिर ये एंट्री यहाँ पे कर सकते हो, बट ये बहुत रिस्की गेम होता है, आप कॉल सेल करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन दो सौ बीस पॉइंट की यहाँ पे एंट्री मिल सकती थी।
बट मेरा एक सिंपल सा कहना है कि आपको यहाँ पे एंट्री मिल रही है, इतना टारगेट मिल रहा है 120-30 पॉइंट का, क्योंकि मार्केट में ज़्यादा स्कोप नहीं था, ये लेवल ऊपर होती तो और ज़्यादा मिल जाता। बट बैंक निफ्टी ने एक अच्छा टारगेट दिया। उसके बाद में ये फिर आपके एक्सपीरियंस के बेसिस पे आप किस तरह से ट्रेड करते हो। जनरली ये थोड़े से ऐसा मार्केट है तो मैं जनरली जो न्यू ट्रेडर है उन लोगों को कहता हूँ कि थोड़ा शांति से रहना चाहिए, क्योंकि बहुत मार्केट वोलेटाइल होता है ऐसे समय पे। तो कल भी Expiry है तो ट्रेड करते समय सोच समझ के ट्रेड करेंगे, देखते हुए ट्रेड करेंगे। अब डिस्कशन करते हैं। मैंने आपको व्यू तो बता दिया कि मार्केट में गैप ओपनिंग हो सकती है या साइडवेज टू अपसाइड जा सकते हैं, और अनफॉर्चुनेटली डाउन भी आ जाता है, तो कहीं ना कहीं बाइंग होने के काफ़ी चांसेस है। तो देखते हैं मार्केट में किस तरीके से ओपनिंग होती है, एट द सेम टाइम हमारी कौन सी लेवल रहेगी। तो सबसे पहले बैंक निफ्टी को देख लेते हैं। निफ्टी को देखें तो ऊपर की तरफ जो हमारी लेवल आएगी 16,633 और 16,612, ये हमारे लिए रेजिस्टेंस होंगे। मैं आपको बता दूं इस पे नीचे में जो सपोर्ट आ रहा है जो सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा आज के डेट में, अगर मार्केट कहीं ना कहीं नीचे की तरफ आता है, देखो अब आपको ये जो स्पेस है ना, मुझे नहीं लगता कि इतना मार्केट नीचे जाएगा। कहीं ना कहीं अगर मार्केट नीचे भी आता है या साइडवेज ओपन होता है तो बहुत क्विकली मार्केट यहाँ से नीचे आके यहाँ से सपोर्ट बना के फिर ऊपर की तरफ जाएगा। पहला टारगेट कौन सा होगा, किस तरीके से होगा, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताता हूँ अभी। लेकिन जो हमारा पहला टारगेट होना चाहिए वो कहीं ना कहीं सबसे पहला जो व्यू होना चाहिए वो होना चाहिए, अगर मार्केट साइडवेज आता है यहाँ से ओपन होके तो हम लोगों को यहाँ अगर अच्छी हैमर कैंडल दिखती है या कोई बुलिश एंगल्फिंग दिखती है तो we should go long from this particular level. इसके नीचे जाने का स्कोप मत रखो यार, मार्केट इतना नीचे नहीं जाएगा। ऑब्वियसली डेटा काम करेगा, वहाँ देखेंगे हम लोग डेटा में क्या कंडीशन बन रही है। डेटा में एक पॉइंट बता दे रहा हूँ, ठीक है। ऐसे समय पे Expiry में थोड़ा सा डेटा है ना, Expiry के दिन पे थोड़ा सा बहुत क्विक चेंजेस होते हैं। अब इतने क्विक चेंजेस होते हैं कि इतना डायनामिक हो जाता है कि चीज़ें समझ में नहीं आती है। तो थोड़ा सा हमारा जो एटीएम स्ट्राइक प्राइस है कि चलो मान के चलो मार्केट यहाँ पे है तो हम लोग क्या करेंगे, 16,500 में क्या हो रहा है, 16,400 के पुट में क्या हो रहा है, 16,500 के कॉल में क्या हो रहा है, ये चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस रहना चाहिए। आप ये 16,800 700 इसको देखोगे तो कोई मतलब नहीं है। तो ये पॉइंट याद रखना है। जो आसपास के एटीएम है तो एटीएम प्लस 100 और एटीएम माइनस हंड्रेड के कॉल पुट में क्या चेंजेस हो रहे हैं ये आप लोगों ने देखना चाहिए। यहाँ से चीज़ें बहुत सारी क्लियर होती है कि मार्केट में किस तरह से मार्केट रिएक्ट हो सकता है। तो डेटा एनालिसिस में ये पॉइंट सबसे अच्छा याद रखना है और वो ऑप्शन चेन में आपको दिखेगा, ठीक है। तो ऑप्शन चेन से आप ये सारी चीज़ें देख सकते हो। दूसरी चीज़ मैंने आपको बता दिया, अगर मार्केट यहाँ से सपोर्ट की तरफ आता है तो हम लोग बाय करके चलेंगे। दूसरी चीज़ बीच वाली लेवल मैं आपको बता दूं किस तरह से मार्केट में ट्रेड हो सकता है। तो अगर मार्केट ऊपर आता है तो कहीं ना कहीं जो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल रहेगी, जो आज का हाई है ना, इसको मार्क करके रखो, ठीक है। जहाँ पे हाई है तो उसको मार्क करके रखो। और जो नेक्स्ट इसके बाद में अगर सपोर्ट लेता है तो कौन सा टारगेट रहना चाहिए, तो आप सीधा सीधा यहाँ पे ये जो कैंडल है जो ये बनी हुई है इसके थोड़ा सा नीचे यहाँ पे लेवल मार्क कर सकते हो, ठीक है। तो अगर मार्केट यहाँ पे सपोर्ट में मिलता है तो फर्स्ट टारगेट हमारा ये होना चाहिए, उसके बाद में अपसाइड जाता है तो टी टू ये होना चाहिए, राइट। अब रही बात कि ये चलो खैर ये नहीं हुआ और मार्केट में सीधा सीधा गैप डाउन, गैप अप ओपनिंग हो गई, तो समझ लो कि अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो आप लॉन्ग चले जाना sixteen thousand six thirty three, sixteen thousand six thirty three, six thirty four के ऊपर अगर मार्केट निकलता है इस जगह से, so I will say go long. Long करना मतलब देखो, याद करो कि Expiry है, तो Expiry में मार्केट ऐसे धीरे धीरे मूव करेगा, एक डिप देगा, फिर धीरे धीरे मूव करेगा और यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। तो मैं तो बोला था देखो मार्केट तो अपसाइड ही गया, लेकिन आपको प्रॉफिट नहीं मिल पाएगा। तो उस वजह से मार्केट का मोमेंटम देखो, सही जगह पे एंट्री करो, या फिर सिंपली आप 16,500 का पी सेल कर सकते हो जहाँ पे प्रीमियम अच्छा मिलेगा, या आप 16,550 थोड़ा सा एग्रेसिव हो जाएगा, बट इन पुट को आप सेल कर सकते हो। अगर मार्केट इस डायरेक्शन में ऊपर चला जाता है गैप अप के साथ, तो पहली कैंडल के लिए वेट करना है इस लेवल पे क्या होता है। अगर डायरेक्टली ओपन हुआ तो फिर सिनेरियो बदल जाएगा, फिर यहाँ पे मार्केट आके सपोर्ट लेता है तो हम लोग लॉन्ग करेंगे। यहाँ पे इस जगह पे ऊपर ओपन हुआ और सीधा ऊपर ओपन होकर नीचे ही चला, ऊपर ही चला जाता है, तो लेवल कल Telegram पे मैं बताऊंगा क्या चीज़ें हो सकती है। इफ आई फाउंड कि और मार्केट सस्टेन हो सकता है तो I will post the particular message कि आप लॉन्ग जा सकते हो। मैं कोशिश करूंगा, अगर मार्केट में सस्टेनेबिलिटी नहीं दिखती है सस्टेन होने के, तो वो भी चीज़ें मैं आप लोगों को वहाँ पे एक्सप्लेन कर दूंगा, यहाँ से भी वो चीज़ें आप देख सकते हो। रही दूसरी बात, ये हो गया हमारा निफ्टी के बारे में, इसको सेव कर लेते हैं, मतलब कल हमको पता चलेगा। बैंक निफ्टी में जो इंपॉर्टेंट लेवल्स आएगी वो इसी तरीके से होगी। बैंक निफ्टी में सबसे इंपॉर्टेंट जो पहली लेवल आएगी, आई थॉट सेम की कि मार्केट गैप अप ओपन होने वाला है, ठीक है, तो 36,324 और 36,259, तो 259 और 325 के ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो गो लॉन्ग, हम लोग पुट सेल करेंगे। कौन से पुट सेल कर सकते हो? सीधा सीधा 36,100 के पुट देखना है, या 36,100, 200 के देखोगे तो बहुत नज़दीक हो जाएगा। 36,000 का पुट आप देख सकते हो या 36,100 का पी आप देख सकते हो। यहाँ पे इनको शॉर्ट कर सकते हो अगर मार्केट लॉन्ग चला जाता है तो, ऊपर की लेवल ब्रेकआउट हो जाती है तो। बट आपको अभी लगेगा कि यार मार्केट तो यहाँ पे कहाँ यहाँ तक ओपन होने वाला है, ठीक है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं। ये बीच वाला जोन जो है वो थोड़ा सा टाइम पास का जोन रहेगा। यहाँ पे प्रीमियम मीटिंग ऊपर पे ब्रेकआउट करने की कोशिश करेंगे, फिर नीचे आएंगे, ये करेगा, तो इस जोन पे टाइम पास होने के चांसेस है, तो कहीं ना कहीं स्ट्रैंगल बना के जा सकते हैं। ऊपर का कॉल बेचना है, नीचे का पुट बेचना है। निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए दोनों के लिए बता रहा हूँ। दूसरी चीज़, अगर यहाँ पे बैंक निफ्टी साइडवेज ओपन होता है और नीचे आता है तो this will be our support जो बन के आ रहा है 35,800 और 35,736। तो 35,800, 35,736 टू थर्टी सेवन इस पोजीशन से अगर मार्केट निकलता है इस जोन से तो हम लोग लॉन्ग करके जाएंगे। पहला टारगेट thirty five thousand nine forty three रहेगा और दूसरा target thirty six thousand one one two रहेगा। This is T one and this is the T two. So इस तरीके से हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी को ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो या दूसरी चीज़ कहाँ ओपनिंग होती है कल देख सकते हैं। अभी देखो, अभी मार्केट में अभी मैं जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो सेवन, कल तो मैंने बहुत जल्दी कर लिया था, थोड़े से आज फ़ोन चल रहे थे। क्या होता है ना, मार्केट क्लोज होता है, बहुत सारे मैसेज मुझे आते रहते कंटिन्यू, बहुत सारे मैसेज आते हैं और फ़ोन भी आते हैं, उस वजह से मैं वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाता हूँ। हालांकि मैं तो चाहता हूँ कि चार बजे ही रिकॉर्ड हो जाए, लेकिन ये होता नहीं। अभी almost seven fifty nine, seven forty five हो चुके हैं। स्टिल अगर आप देखोगे तो एग्जस्ट में कुछ मूवमेंट नहीं है अब तक, वो नीचे ही है। कल भी मैंने जब वीडियो बनाया था, जब बोला था कि गैप अप हो, हो सकता है, तब भी एग्जस्ट फ्लैट था। तो अभी यूरोपियन मार्केट भी आपको निगेटिव में दिखेंगे, मैं वो सारी चीज़ें नहीं बता रहा हूँ, बट बता रहा हूँ कि यूरोपियन मार्केट भी निगेटिव है, दिखा नहीं रहा हूँ यहाँ पे, लेकिन आपको बता रहा हूँ कि यूरोपियन मार्केट निगेटिव में है। थोड़ा सा अभी अमेरिकन मार्केट देखेंगे किस तरीके से रिएक्ट करते हैं, बट अमेरिकन मार्केट ने सपोर्ट किया तो होगा ही, वो तो सबको ही पता चल जाएगा रात को दो एक दो बजे तक या सुबह, तो सबको आइडिया आ ही जाती कि एग्जिस्ट कहाँ पे। But still I am thinking कि मार्केट में थोड़ा सा बुलिश जाएंगे तो अच्छा होगा। होपफुली मार्केट सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड की तरफ जाने की कोशिश करे, या फिर जैसे मैं Expiry में कर, कहता हूँ हमेशा कि इस टाइप की कैंडल बनने की कोशिश होती है, ऊपर के कॉल के प्रीमियम बढ़ाए जाते हैं, नीचे के पुट के प्रीमियम भी बढ़ाए जाते हैं, और कहीं ना कहीं इनको दोनों को शॉर्ट करके एक इंडिसिसिव कैंडल बनती है हमेशा। तो इस टाइप की सिचुएशन हो सकती है, तो इसको भी देखेंगे कि कल क्या होने वाला है। तो ओपनिंग पे बहुत सारी चीज़ें डिपेंड रहेगी, देखते हैं किस तरीके से मार्केट रिएक्ट होता है। Expiry है तो कॉल और पुट के दोनों के प्रीमियम गिरने के चांसेस है, दोनों ही कम होंगे, कॉल के भी प्रीमियम और पुट के भी प्रीमियम, क्योंकि अभी जो विक्स है वो भी ड्रॉप हो रहा है कंटिन्यू, आप देख रहे होंगे लो विक्स पे जनरली ऑप्शंस इतने रिएक्ट नहीं करते, अगर इंडेक्स मूवमेंट हो गया तो ऑप्शंस इस तरह से रिएक्ट होते हैं। तो इस चीज़ को समझो, ऊपर जाएगा थोड़ा नीचे आएगा, ऊपर जाएगा और जाता कुछ नहीं है, तो थोड़ा सा इस चीज़ को समझे, थोड़ा सा दस बारह पे विक्स आएगा तो और अलग चीज़ें हो जाएगी। So this is all about कि हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, क्या प्लान बना सकते हैं। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा तो हिट द लाइक बटन, क्योंकि उससे एंगेजमेंट बढ़ता है, और बाकी लोगों को भी वीडियो भेज देना आपने जो भी आपके जान पहचान के। तो बाकी चीज़ें देखते हैं फ्रेंड्स, डू कमेंट भी आज का दिन कैसे रहा, ट्रिकी डे था। और एक और एक चीज़ नोवाइस ट्रेडर को बता रहा हूँ कि जिस समय मार्केट समझ में नहीं आ रहा है, लेवल पे नहीं है, तो मत ट्रेड कीजिएगा। ज़रूरी नहीं होता है इंट्राडे ट्रेडिंग का मतलब ये नहीं होता है कि आपको रोज डेली दो ट्रेड करना है। बहुत दिन ऐसे चले जाते हैं कि दो दिन हमने ट्रेड किया, तीसरे दिन आपको ट्रेड भी नहीं, नहीं मिलेगा। ऐसा दिन आता है कि तीसरे दिन आपको ट्रेड भी नहीं मिलेगा, तो उस दिन छोड़ दो यार, चिल मारो, कितना ट्रेड करते बैठोगे। और दूसरी चीज़, एक हफ्ते में दो से तीन प्रॉफिटेबल ट्रेड बहुत होते हैं, डेली दो तीन ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं है। आपको एक विनिंग प्रोबेबिलिटी ढूंढनी होती है कहाँ पे है, उस हिसाब से ही ट्रेड करना चाहिए। दूसरा और एक पॉइंट आपको मैं बता रहा हूँ कि जनरली क्या होता है ना, इंट्राडे ट्रेडिंग जब हम करते हैं तो थोड़ा सा हम लोगों को सेटअप पे बहुत भरोसा रखना चाहिए और सेटअप बने तभी ट्रेड करना चाहिए, अनवांटेड ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं। जैसे कि क्या होता है ना कि आज मुझे मैसेज आया सर ये नीचे मूवमेंट हुई, ये मुझे ट्रेड करना था। देखो एक सिंपल सा लॉजिक आपको बताता हूँ, ये अगर मूवमेंट हो रही है और आपको ट्रेड नहीं मिल रहा है, आपके लेवल नहीं बता रही, तो मत करो ज़बरदस्ती ट्रेड करने की क्या ज़रूरत है। ट्रेड नहीं मिल रहा है तो छोड़ दो मार्केट को। आप मार्केट का हर मूव कैप्चर नहीं कर सकते, जहाँ पे सेटअप पे मूव बनता है वही कैप्चर करने की कोशिश करो, अदरवाइज आप कहीं से भी सीख लो, कुछ भी सीख लो, ultimately you are going to lose. इस चीज़ को याद रखना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।